तो आधे पन बात करेंगे ग्रामिन अर्थवस्ता में पंचाइदी राज व्यवस्ता से मोस्ट इंपोर्टेंट कुछ और इस वीडियो को पूरे जरूर देखें क्यूंकि आप कुछ में बहुत सी जानकारी मिलेगी इसी के साथ मित्रों मैंने पंचाइदी राज व्यवस्त में केवल पंचाइद समीतियों में केवल जिला परिसेदों में या उप्यूक्त सभी संस्थाओं में तो इसका अंसर क्या हो जाएगा उप्यूक्त सभी संस्थाओं में किया गया है नेक्स्ट दोस्तों पंचाइदी राज प्रणाली कहां नहीं है तो पंचाइदी राज दूसरा कौन सा था आंद्र प्रदेश राज्जे था जिसमें इस व्योजना को शुरुआत किया गया था नेक्स्ट दोस्तों अब देखिए परजात तांत्रिक विकेंद्रिक करन परियाए है तो ये क्या हो जाएगा पंचाईती राज का हो जाएगा नेक्स्ट दोस्तों पंचाईती राज प्रणाली में ग्राम पंचाईत का गठन होता है ग्राम इस्तर पर नगर इस्तर पर प्रखंड इस्तर पर या जिला इस्तर पर ये तो बहुत आसान कुछ से ने किया हो जाएगा ग्राम इस्तर पर हो जाएगा बारत में सही माइने में इस्थानिय स्वसासन का जनक किसे माना जाता है लौड रिपन जी को माना जाता है नेश्ट दोस्तों 1957 में किस समीती ने भारत में त्री स्थारिय पंचाईती राज की सरोप्रथम सिफारिस कीती मोस्ट इंपोर्टेंट कुस्षिन है तो ये क्या हो जाएगा बलवन तराय मेता समीती हो जाएगी उसके पसाथ असोग मेता समीती कब आई थी 1977 में आई थी और असोग में ये बारती जनता पार्टी के उसमें आई थी और इसने क्या कहाता द्वी स्तर ये कहा था और ये समीती भी देख ली जी कब आई थी M.L. सिंग्वी समीती 1986 में आई थी और थुंगन समीती कब आई थी 1988 में आई थी ये important है आप येर जरूर याद रखें इनका नेक्ट दोस्तों भारत में पंचाइती राज प्रणाली का सुबारंब कब वा कहां हुआ तो ये 2 अक्टूबर 1959 को कहां पे हुआ था राजस्तान के नागौर में हुआ था नेक्ट दोस्तों निम्नमे से भारत में पहला नगर निगम कहां इस्थापित हुआ था तो ये most important question है तो ये कहां हुआ था चैन्नाई में हुआ था और यदि आपको चैन्नाई उप्शन में नहीं देखता है तो आपको मदरास देख जाएगा नेक्स दोस्तों बारत में प्रत्यक्स लोक्तंत्र का उधारन है तो बारत में प्रत्यक्स लोक्तंत्र का उधारन क्या हो जाएगा ग्राम सबा हो जाएगा नेश्ट दोस्तों यदि पंचायद भंग होती है तो किस अवदी के अंदर निर्वाचन होंगे most important question है और आसान भी है तो 6 मा के अंदर हो जाएंगे next दोस्तों एक विकास खंड पर पंचायत समिती होती है तो यह क्या होती है यह एक प्रसास की अधिकरण होती है next दोस्तों ग्राम पंचायत की आय का इस्तरोत कौन सा है तो देखिए भूमी और इस्तानिय कर होगा नहीं मरत्यू कर होगा नहीं मकान एवं पसू कर होगा नहीं तो क्या हो जाएगा मेला एवं बाजार कर हो जाएगा next दोस्तों पंचायती राज संस्ताएं अपनी निदी हेतु निरबर रहती है किस पर संपत्ति कर पर सरकारी अनुदान पर स्थानिय कर पर या विशेश कर पर तो यह क्या हो जाएगा सरकारी अनुदान पर हो जाएगा नेक्स दोस्तों भारतिय संविदान के निम्न अनुचिदों में से निमन अनुचेदों में से कौन सा अनुचेद राज्जी सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है तो ये most important question है ये क्या हो जाएगा article number 40 में ये बात हुई है इसी के साथ article number 43 अनुचेद number 43 43 में क्या बात हुई है कि आपको कुटी रुद्धों का विकास कर सकते हैं और 48 में अनुचेद number 48 में ये बात हुई है कि जो गायादी जो पालतु पसू है उनके वद्ध पर मतलब उनको अपन मार देते हैं उन पर बिल्कुल रोक लगनी चाहिए और इसी के साथ 48A 48A में ये बात हुई है कि अपन परियावरण वावन्य जीवों का क्या करना होगा अपन को संगरक्षन करना होगा और अनुचे नंबर 51 में बात हुई है अंतराश्टी सांती और अपन को सुरक्षा का प्रियास करना होगा ये सभी important है किस संबेदानिक संसोदन द्वारा पंचायती राज संस्ताओं को संबेदानिक दरजा परदान किया गया तो ये कौन से संबेदान संसोदन के द्वारा किया गया था तो यह most important question है तो किसके द्वारा लिया जाता है राज्जी सरकार के द्वारा लिया जाता है देश में त्री इस तरी ये पंचाइती राज व्यवस्ता को किन राज्यों में सरो प्रथम अपनाया गया ये में बता चुका हूँ तो क्या इसका अंसर क्या हो जाएगा राजस्तान वा अंद्रप्रदेश हो जाएगा बारत सरकार द्वारा सामुदा एक विकास कारिकरम की सुरुवात की गई तो कब की गई थी ये 1952 को की गई थी विकास में जनता का सहयोग सुनिश्चित करना ये most important question है next दोस्तों बलवंत राए महता समीती ने किसको अधिक सक्तिसाली बनाने का सुजाव दिया तो किसको अधिक सक्तिसाली बनाने का सुजाव दिया पंचायत की जो समिती है उसको अधिक सक्तिसाली बनाने का सुजाव दिया नेक्ट दोस्तों पंचायद समीती का मुख्य निश्पादक होता है तो ये क्या हो जाएगा मुख्य निश्पादक खंड विकास अधिकारी होता है जिला परिशद का मुख्य कार्य है तो जिला परिशद का मुख्य कार्य क्या है समन्वे एवं परिवेक्सरन करना यानि समन्वे मतलब एक उद्देश होता है कि इतने इतने ऐसे काम करने है इस अनुशार होता है खंड इस्तर पर पंचायत समीती एक क्या है तो खंड इस्तर पर पंचायत समीती एक प्रसासनिक प्रादी करण है खंड इस्तर अपन मतलब एक तरह से कह सकते हैं जैसे ग्राम पंचायत और जिला परिशत होता है उन दोनों की ये बीच की कड़ी होती है ये इसको ब्लॉक इस्तर भी कहते हैं और अलग-अलग राजियों में इसके अलग-अलग नामें जैसे तालुका वगेरा हुआ नेक्ट संग सुची यानि केंदर सुची राज्य सुची और संबर्ती सुची संग सुची में वाज सुची आती है जिसमें संग के कार्रे होते हैं सारे राज्य सुची में राज्य के आते हैं और संबर्ती सुची में संग और राज्य दोनों को मिलाके जो कार्रे बगरा किये जाते हैं वो आते हैं तो दोस्तों मैंने ज़्यादा से ज़्यादा इंपोर्टेंट कुसिन आपके सामने रखें आपको वीडियो कैसा लगा लाइक जरूर करें कोई भी क्वेरिया प्रॉब्लम हो या फिर मैं वीडियो में क्या बदलाव करूं या फिर आपको और क्या समझना है उसके बारे में जरूर कमेंट करें अपने फ्रेंट्स में सेयर करें और नए मेहमान से विंतिया चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर दबाएं जिसे वीडियो नोटिपेशन से आप तक पहुंसकें तो टैंक्यो प्रेंट्स जैहिंद जैबारत